एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, आज हम बात करने वाले हैं kishoravastha के बारे में। ये शिक्षा-मनोविज्ञान का सातवां वीडियो है। इसके पहले छः वीडियो पढ़ चुके हैं, अगर आपने उसको नहीं देखा तो पहले जाके आप उसको देख कर आइएगा। इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। बात करें kishoravastha के बारे में तो इसका जो पहला पॉइंट है वो है kishoravastha को अंग्रेजी में adolescence कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? adolescence कहते हैं। यह शब्द जो है लैटिन भाषा के एडल्सियर शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है परिपक्वता की ओर बढ़ना, टू ग्रो टू मैच्योरिटी। ठीक है, बात करें तो बेल्सियर, जोन्स एवं सिम्पसन के मतानुसार kishoravastha प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में वह काल है जो बाल्यावस्था के अंत में आरंभ होता है और प्रौढ़ावस्था के आरंभ में समाप्त होता है। तो आपके जो ये बिल, ब्लेयर जोन्स हैं और उसके बाद सिम्पसन हैं, इन्होंने कहा है कि जो kishoravastha होती मेरे प्यारे दोस्त, जहाँ से बाल्यावस्था समाप्त होती वहाँ से kishoravastha स्टार्ट होती है, और जहाँ पे प्रौढ़ावस्था स्टार्ट होती है वहाँ पे kishoravastha समाप्त होती है। ये कह रहे हैं कौन? ब्लेयर जोन्स, उसके बाद सिम्पसन ने कहा है। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। मनोवैज्ञानिक, मनोवैज्ञानिकों के मत अनुसार इस अवस्था की अवधि साधारणतया 12 से 18 वर्ष की आयु तक होती है। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। कब से कब तक? तो 12 वर्ष के आयु से स्टार्ट होती है और 18 वर्ष तक चलती है। इसके बाद आपके एक वैज्ञानिक हैं स्टेनले हॉल के अनुसार kishoravastha बड़े संघर्ष एवं तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था है। ठीक है, तो ये किसने कहा है? स्टेनले हॉल ने कहा है। आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि kishoravastha बड़े संघर्ष एवं तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था है, ये किसने कहा है? तो स्टेनले हॉल ने कहा है। ये आप इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। बात करें कुछ मनोवैज्ञानिकों ने इस अवस्था को एक अटपटी तथा समस्यावस्था प्रॉब्लम एज भी कहा है। कुछ मनोवैज्ञानिकों ने इसे क्या मेरे प्यारे दोस्तों, तो अटपटी उसके बाद समस्यावस्था भी कहा है, प्रॉब्लम एज भी कहा है। एक आपके वैज्ञानिक जरसील्ड के शब्दों में अगर देखें तो kishoravastha वह समय है जिसमें विचारशील व्यक्ति बाल्यावस्था से परिपक्वता की ओर संक्रमण करता है। ये कह रहे हैं जो आपके जरसील्ड हैं, ये बताने का प्रयास कर रहे हैं जब बालक kishoravastha जहाँ से स्टार्ट होती है, जब बाल्यावस्था समाप्त होती वहाँ से बालक kishoravastha में प्रवेश करता है और वो धीरे धीरे करके परिपक्वता की ओर बढ़ता है। ठीक है, कुछ विद्वानों ने पूर्व kishoravastha को एक बड़ी उलझन की अवस्था कहा है। मतलब कुछ विद्वान ऐसे हुए मेरे प्यारे दोस्त, जब उन्होंने कहा है कि पूर्व kishoravastha मतलब जब बालक जो है kishoravastha के अंत में होता है तो वो समस्या, वो जो एज होती है बड़ी उलझन की अवस्था होती है। ठीक है, क्यों कहा है इसके बारे में भी आगे हम लोग देखेंगे।
तो हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो पाएगा। जबकि अन्य विद्वानों ने इसे अत्यंत द्रुत एवं तीव्र विकास का काल भी कहा है। कुछ विद्वानों जी, कुछ विद्वान ऐसे भी हुए हैं जिन्होंने इस एज को क्या कहा है, काफ़ी द्रुत एवं तीव्र विकास का काल कहा है। कुछ विद्वान ऐसे हुए हैं, उनका कहना यह है कि अगर बालक अपने लक्ष्य से, अपने आ, क्या बोलते हैं, टारगेट से हटता नहीं है तो वो उसमें काफ़ी ज़्यादा तीव्रता से विकास कर ले, विकसित हो जाएगा और वो अपने लक्ष्य को काफ़ी जल्दी और काफ़ी पहले जो है हासिल कर ले जाएगा। ठीक है, बात करें kishoravastha की कुछ मुख्य विशेषताएं हैं। जैसे kishoravastha की मुख्य विशेषताओं के संबंध में मनोवैज्ञानिक बिग व हंट ने लिखा है, kishoravastha की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द है परिवर्तन। किसने? तो आपको ध्यान में रखना है, बिग व हंट ने कहा है कि अगर kishoravastha की विशेषताओं को अगर हम एक शब्द में बोलने का प्रयास करें तो वो है परिवर्तन। परिवर्तन का आशय उन्होंने कहाँ से लिया है? तो शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है। मतलब जो परिवर्तन का आशय लिया है उन्होंने लिया है, शारीरिक परिवर्तन होता है, सामाजिक परिवर्तन भी होता है और उसके बाद में मनोवैज्ञानिक परिवर्तन भी होता है बालक के अंदर। ठीक है, चलिए बात करें kishoravastha की कुछ विशेषताएं जो हैं वो इस प्रकार से हम लोग देख सकते हैं सामान्यतया। जैसे शारीरिक परिवर्तन के रूप में बालक पुरुषत्व, पुरुषत्व को तथा बालिका स्त्रीत्व को प्राप्त करती है। बालक जो मतलब इसकी अगर पहली जो विशेषता देखें तो वो देख सकते हैं कि जब बालक जो है kishoravastha में जाता है तो वो धीरे धीरे करके kishoravastha में जैसे जैसे आगे बढ़ता है वैसे वैसे वो पुरुषत्व को मतलब पुरुषत्व को प्राप्त करता है और जो बालिकाएं होती हैं वो स्त्रीत्व को प्राप्त करती हैं। ठीक है, चलिए बात करें दूसरा पॉइंट, तो मानसिक विकास के रूप में कल्पना, स्मृति, दिवास्वप्न की अधिकता, तर्क शक्ति में वृद्धि तथा विरोध मानसिक विरोधी मानसिक दशाएं परिलक्षित होती हैं। मतलब अगर उसके मानसिक विकास के रूप में अगर बात करें हम लोग तो देखें तो वो कल्पना करने की उसमें शक्ति काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। जैसे कोई भी चीज़ अपने दिमाग में बैठे बैठे वो कल्पना करके सोच सकता है। उसके बाद वो दिन में स्वप्न देखना, दि, दिवा स्वप्नों का मतलब होता है जो दिन में स्वप्न देखता हो उस तरीके से, तो उसकी अधिकता ज़्यादा हो जाती है। वो दिन में बैठे बैठे अपना क्या कोई चीज़ स्वप्न देखता है कि मैं ये बन जाऊंगा, ये मैं आईएएस बन जाऊंगा, ये कर लूँगा, वो कर लूँगा, तो वो सारी चीज़ें क्या खुली आंखों से देखना स्टार्ट कर देता है। बात करें तो तर्क शक्ति उसके अंदर क्या हो जाती है, अधिक हो जाती है। और विरोधी मानसिक दशाएं क्या हो जाती हैं, परिलक्षित होती हैं। मतलब वो काफ़ी ज़्यादा विरोध, अगर कोई चीज़ उसको पसंद नहीं आ रहा तो उस चीज़ों का वो विरोध करने में पीछे नहीं हटता। ठीक है, बात करें जो आपका तीसरा पॉइंट है वो कह रहा है किशोर की मानसिक दशा अस्थिर होती है, ठीक है। क्या किशोर, किशोर की जो वहाँ पे kishoravastha में जो बालक बालिकाएं होती हैं उनकी जो मानसिक दशा होती है वो क्या होती है, अस्थिर होती हैं। परिवा-, परिणामतः वह अपने को पर्यावरण में समायोजित करने में असमर्थ होता है। मतलब वो क्या होती हैं, उनकी जो मानसिक दशा होती है वो एक जगह पे नहीं ठहरती हैं, वो क्या अस्थिर होती हैं और इसके कारण ही क्या वो पर्यावरण में अपने आप का समायोजन जो है वो नहीं कर पाते, उसमें वो असमर्थ रहते हैं। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार 16 वर्ष की आयु तक मानसिक आयु में वृद्धि होती है। मनोवैज्ञानिकों का मानना है जब तक बालक 16 वर्ष का नहीं हो जाता तब तक उसकी मानसिक आयु में क्या वृद्धि होती रहती है। उसमें जो बालक होते हैं, बालक बालिकाएं kishoravastha में जब जाते हैं तो उनकी काम भावना, सेक्सुअल एक्टिविटी क्या हो जाती है, क्रियाशील हो उठती है, एक्टिव हो जाती है, ठीक है। चलिए बात करें मनोवैज्ञानिक रास ने, ठीक है, मनोवैज्ञानिक रास ने स्लाटर के इस कथन का समर्थन किया है, काम समस्त जीवन का नहीं तो kishoravastha का आवश्यक अवश्य ही मूल तथ्य है। ये किसने कहा है, तो ये किस कहा है कि आपके किसने, स्लाटर ने कहा है, और इसका समर्थन किसने किया है, रास जी ने किया है, ठीक है। वो कह रहे हैं कि किशोरावस्था जो ये काम समस्त जीवन का नहीं तो kishoravastha की आवश्यक अवश्य ही मूल तथ्य है। एक विशाल नदी की गति की प्रवा-, के प्रवाह के समान वह जीवन की भूमि के बड़े भाग को सिंचित तथा उपजाऊ बनाता है। उन्होंने जो कहने का प्रयास किया वो कह रहे हैं कि जो ये काम वाला, अ, काम की जो भावना होती है ये पूरे जीवन में तो नहीं लेकिन kishoravastha में एक आवश्यक, अ, महत्वपूर्ण इम्पॉर्टेंट भूमिका निभाती है। उसी के कारण जो है बालक अपने पूरे जीवन में उसको क्या बोल रहा है, वहाँ पे भूमि का अर्थ लेकर चल रहे हैं, जीवन की भूमि में क्या बड़े भागों को सिंचित तथा उपजाऊ बनाता है, अपने, अ, जो उसका वंश होता है उसको आगे ले चल के विस्तृत करता है। वही इसी चीज़ों के बारे में क्या बताया है, ठीक है। बात करें इस आयु में किशोर किशोरी में आत्म प्रेम, ऑटो, अ, इरोटिमिस मतलब जो कुछ भी हो, समलैंगिक काम भावना तथा विषम लैंगिक काम भावना भी पाई जाती है। बात करें तो इसमें जो किशोर किशोरियाँ होती हैं और वो क्या होती हैं, उसमें समलैंगिक और उसके बाद विषम लैंगिक भावनाएं भी पाई जाती हैं। मतलब वो या तो आपस में भी या फिर, आ, आपस में प्रेम करना स्टार्ट कर देते हैं, या फिर, अ, लड़का लड़की, या फिर लड़की लड़की, या फिर लड़का लड़का, तो इन सब प्रकार की क्या भावनाएं उनके अंदर उपजने स्टार्ट हो जाती हैं kishoravastha में ही, ठीक है। बात करें kishoravastha, किशोर तथा किशोरियाँ धीरे धीरे ईश्वर व धर्म के प्रति आस्थावान बनते हैं। जब बालक kishoravastha में पहुंच जाता है, kishoravastha में लड़के लड़कियां जब पहुंच जाते हैं, बालक बालिकाएं पहुंच जाते हैं, तो उनको धीरे धीरे अपने ईश्वर के प्रति, जिस धर्म में हैं उस ईश्वर के प्रति क्या उनकी क्या हो जाती है, आस्थावान वो बनते चले जाते हैं। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट जो है, किशोर तथा किशोरियों में कल्पना की बहुलता होती है, परिणामतया वह इसका दिवा स्वप्न देखने लगते हैं। मतलब जो किशोर किशोरियाँ होती हैं उनके अंदर कल्पना की बहुलता होती है, मतलब किसी भी चीज़ की वो कल्पना करना स्टार्ट कर देते हैं, जो चीज़ उनके दिमाग में आता है उस चीज़ की कल्पना करने लगते हैं और इसी कारण से वह दिन में स्वप्न, दिन में सपन डे ड्रीम देखना स्टार्ट कर देते हैं, खुली आंखों से सपना देखना स्टार्ट कर देते हैं। इस अवस्था में आत्मसम्मान की प्रबलता होती है। आत्मसम्मान के ठेस लगने पर वह प्रायः घर से भागने लगते हैं। मतलब इस अवस्था में जो क्या हो जाता है, उनके आत्मसम्मान में प्रबलता हो जाती, काफ़ी ज़्यादा अपने आप को क्या बता दें, आत्मसम्मानित मानने लगते हैं। ठीक है, सम्मानित अपने आप को समझने लगते हैं और इसी चीज़ की बढ़ावा होने के कारण अगर उनको किसी बात से ठेस पहुंचता है या उनको किसी चीज़ से नुकसान होता है या जिससे उनके भावनाओं को ठेस पहुंचता है, तो वो क्या करना, घर भी छोड़ सकते हैं, इस स्थिति पे आ जाते हैं। बात करें बहिर्मुखी व्यक्तित्व का विकास इस आयु में प्रमुख विशेषता है। बात करें यहाँ पे तो इस आयु की प्रमुख विशेषता क्या हो जाती है, बहिर्मुखी व्यक्तित्व का विकास होता है। ठीक है, बालक हर क्षेत्र में कुछ ना कुछ क्या हो जाता है, विकसित हो जाता है, हर चीज़ को जानने का प्रयत्न करता है और शायद उसमें सफल भी रहता है। ठीक है, बात करें व्यवसाय चुनने की चिंता, इस क्रम के एक कुशल डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, शिक्षक, कलाकार, सफल किसान आदि बनकर जीवन व्यतीत करना चाहता है। बालक जब इस एज में पहुंच जाता है तो वो क्या अपने व्यवसाय को चुनने की चिंत चुनने के प्रति चिंतित हो जाता है कि किस क्षेत्र में उसको जाना है। जैसे वो डॉक्टर भी बन सकता है, इंजीनियर, वकील, शिक्षक, कलाकार, सफल किसान, कुछ भी बन के वो सोचता है। अब मैं आप वहीं पे अपना क्या करता है, लक्ष्य निर्धारण करता है और पूरा जीवन वही करने का प्रयत्न करता है। ठीक है, अगला पॉइंट जो है, kishoravastha की विशेषता के संबंध में किसने, स्टेनले हॉल ने कह, स्टेनले हॉल कहते हैं कि kishoravastha एक नया जन्म है, क्योंकि इसमें, क्योंकि इसी में उच्चता और श्रेष्ठता मान, मानव विशेषताओं के दर्शन होते हैं। मतलब कह रहे हैं कि जो ये kishoravastha होती है ये एक नए जन्म के रूप में आती है, इसी के कारण इसी में उच्चता और श्रेष्ठता, उच्चता एवं श्रेष्ठता मानव विशेषताओं के दर्शन होते हैं। किसमें, तो kishoravastha में। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, I hope ये वीडियो पूरा आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया है तो लाइक करो, ऐसे ही और वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। तो अगले वीडियो में मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, नए जोश के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।